हलो फ्रेंड्स आज इस वीडियो में मैं हॉकिन्स फ्यूचुरा हार्ड एनोडाइजड दवा की अन्बॉक्सिंग और रिव्यू करने जा रही हूँ तो चलिए अन्बॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये तवे का ओरिजिनल बॉक्स है इस तवे पे 5 साल की वारेंटी दी गई है कंपनी की ओर से तवे का डाइमीटर 26 सेंटीमीटर है और या 4.88 mm थिक है चली अब तवे को बाहर निकालते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं कि तवे के साथ ये 5 येर्स का वारेंटी काट दिया गया है इस लीफ लेट में तवे को कैसे यूज करना है इसके इंस्ट्रक्शन्स दिये गए हैं ये तवा है जो उठाने पर हैवी और स्टड़ी लग रहा है इसका हैंडल मिटल से बना है ये रेसिपी बुक है जो तवे के साथ दिया गया है दोस्तों मैनुफैक्चरर के अनुसार ये तवा ज्यादा हीट पर भी खराब नहीं होगा और आप इस पे मेटल के चम्मच भी यूज़ कर सकते हैं इसमें रोटी, पराठा या कोई और रेसिपी बहुत जल्दी बन जाएगा अगर आप इसे अच्छे से मेंटेन करेंगे तो यह सालों तक सही रहेगा दोस्तो या बुकलेट है जिसमें रेसिपी के साथ साथ सारे पॉइंट्स मेंशन हैं कि आपको इसे कैसे यूज़ करना है, इसकी सफाई कैसे करनी है यहां हौकिन्स के ही अलग-अलग साइजेस के तवों के बारे में जानकारी दी गई है दोस्तो अगर सामने से देखें तो मुझे यह तवा बहुत ही मजबूत और वजनदार लगा इसका लुक और फील भी बहुत अच्छा है वैसे तो मैंने इसे आनलाइन लिया है मगर आप इसे लोकल शॉप से भी ले सकते हैं आईए चलिए अब मैं आपको प्रैक्टिकली बताती हूँ कि यह तवा एक्च्छल में है कैसा पहले मैं तवे को गर्म करके इसका स्टिकर बाहर निकालूंगी उसके बाद मैं इसे दोकर यूज करूंगी दोस्तो यह तवा बहुत जल्दी हीट होता है इसलिए जब भी आप रोटी या पराठा बनाएं तो उसे मीडियम आज पर बनाएं दोस्तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि रोटी बहुत ही अच्छे से फूल गई है दोस्तो मेरे उपीनियन में यह प्रोड़क्ट बहुत ही अच्छा है और आप इसे जरूर ले सकते हैं